नमस्कार, मैं Dr Kunal Pai एक Pediatric Nephrologist हूँ। मैं आपका स्वागत करता हूँ इस चैनल पर। आज हम बात करने वाले हैं कि क्या आपके बच्चे के यूरिन मे प्रोटीन है कि नहीं। बहुत सारे सवाल होंगे जैसे कि डॉक्टर साहब मेरे बच्चे के पेशाब मे झाग है, डॉक्टर साहब यूरिन टेस्ट में प्रोटीन कभी वन प्लस, कभी टू प्लस, कभी थ्री प्लस है, डॉक्टर साहब यूरिन प्रोटीन क्रिएटिनिन रेशियो तीन है, तो अगर मेरे बच्चे के यूरिन मे प्रोटीन है तो क्या मुझे डरना चाहिए? आज के वीडियो में सारे सवालों का जवाब दिया जाएगा, एंड तक देखना जरूर। वीडियो शुरू करने से पहले इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन पे क्लिक कीजिए। तो चलो शुरुआत करते हैं। सबसे पहले हम किडनी का स्ट्रक्चर समझते हैं। जो किडनी का सबसे छोटा यूनिट है उसे हम नेफ्रॉन कहते हैं। इसके दो पार्ट्स हैं, ग्लोमेरुलस और ट्यूब्यूल्स। ग्लोमेरुलस हमारे बॉडी की फिल्टर की तरह काम करता है। ग्लोमेरुलस शरीर में गंदे खून को साफ करके शरीर में वापस भेज देता है। नॉर्मली प्रोटीन्स हमारे खून के अंदर रहते हैं और यूजुअली यूरिन में नहीं निकलते हैं, बट जब ये फिल्टर्स को कोई डैमेज हो तब फिल्टर के छेद बड़े हो जाते हैं और उससे प्रोटीन यूरिन में आना चालू हो जाता है। इसे ग्लोमेरुलर प्रोटीन्यूरिया कहते हैं। और जब यही ट्यूब्यूल्स खुद से प्रोटीन सिक्रीट करते हैं तो उसे ट्यूबुलर प्रोटीन्यूरिया कहते हैं। तो आपको ये तो समझ आया होगा कि यूरिन में प्रोटीन कहाँ से आता है। अब हम ये जानते हैं कि प्रोटीन्यूरिया के कारण क्या-क्या हो सकते हैं। सबसे कॉमन कॉजेज है fever, exercise, cold temperature, stress या फिर डिहाइड्रेशन। ये कारण टेम्परेरी है और इसे घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है, ये खुद ही ठीक हो जाते हैं। अगर किडनी की बात करें तो जो कॉजेज हो सकते हैं वो है urinary tract infection, nephrotic syndrome, glomerulonephritis, high blood pressure, diabetes mellitus, polycystic kidney disease और ऑटोइम्यून बीमारियां जैसे लूपस नेफ्राइटिस और लास्ट में क्रॉनिक किडनी डिजीज। अब यूरिनरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन में तो ज़्यादा प्रोटीन नहीं होता, लेकिन बार-बार यूरिन इन्फेक्शन होने के कारण से किडनी डैमेज हो सकती है और यूरिन में प्रोटीन की मात्रा बढ़ सकती है। नेफ्रोटिक सिंड्रोम और ग्लोमेरुलोनेफ्राइटिस में किडनी के फिल्टर को डैमेज होने के कारण से यूरिन में प्रोटीन लीकेज चालू हो जाता है। हाई बीपी और हाई शुगर के कारण से भी किडनी के फिल्टर को डैमेज हो सकता है। और ये जो ऑटो इम्यून बीमारियां हैं जिनकी बात हम कर रहे हैं, उसमें अपनी बॉडी खुद से ही एंटीबॉडीज क्रिएट करती है और ये एंटीबॉडीज फिल्टर में डिपॉजिट होते हैं और वहाँ ये एंटीबॉडीज के डिपॉजिशन की वजह से फिल्टर को डैमेज होता है। अब यूरिन में प्रोटीन हो तो क्या-क्या तकलीफ हो सकती है? सबसे पहले पेशाब मे झाग आना, ये बहुत ही कॉमन कंप्लेंट है, लेकिन झाग आना ज़रूरी नहीं कि हर बार प्रोटीन ही हो यूरिन में। पेशाब मे झाग आने के बहुत से कारण हैं। कभी-कभी जोर से पेशाब करना या फिर टॉयलेट साफ करने के लिए जो हम डिटर्जेंट्स यूज़ करते हैं उसके कारण भी झाग आ सकता है।
डिहाइड्रेशन यानी शरीर में पानी कम होने के कारण से भी पेशाब में झाग आ सकता है। इसलिए चेक कीजिए कि यूरिन में हर बार झाग आ रहा है कि सिर्फ एक आध बार। अगर बार बार हो रहा है तो चेकअप करना ज़रूरी है। अगला कंप्लेंट है कि आंखों में, पैरों में, शरीर में सूजन आना। यूजुअली नेफ्रोटिक सिंड्रोम या ग्लोमेरुलोनेफ्राइटिस या सीकेडी में यह दिखता है। प्रोटीन के साथ साथ कभी-कभी खून भी पेशाब में मिल सकता है। और लास्ट में अगर लंबे टाइम से प्रोटीन्स लीक हो रहे हो तो फिर हमें वेट लॉस भी मिल सकता है। तो अब यूरिन में प्रोटीन है तो उसे चेक कैसे करें? बहुत ही आसान है। सबसे पहले तो आप घर में ही चेक कर सकते हो। एक यूरिन डिपस्टिक का इस्तेमाल कीजिए। सुबह का सबसे पहले यूरिन लेना और डिपस्टिक को उसमें डुबाना। 30 से 60 सेकंड बाद बॉक्स पे दिए हुए इंस्ट्रक्शंस के हिसाब से चेक करना। डिपस्टिक में क्या कलर चेंज आता है वो चेक करके उसका रिजल्ट वन प्लस, टू प्लस, three plus या फोर प्लस आएगा। वन प्लस यानी सबसे कम प्रोटीन और फोर प्लस यानी सबसे ज़्यादा प्रोटीन। एक यूरिन रूटीन भी कर सकते हैं, इसमें वन प्लस से फोर प्लस तक का रिजल्ट आ सकता है। एक यूरिन प्रोटीन क्रिएटिनिन रेशियो भी कर सकते हैं, इसका रेफरेंस रेंज होता है 0.2 से 2 तक। अगर 0.2 से नीचे है तो नॉर्मल बोल सकते हैं और 2 के ऊपर है तो बहुत प्रोटीन लीक हो रहा है। और आखिरी टेस्ट एक 24 आवर यूरिन प्रोटीन टेस्ट होता है। 24 घंटे का यूरिन जमा किया जाता है। एक दिन में एक्चुअली कितना लीकेज हो रहा है प्रोटीन्स का यूरिन में वो पता किया जाता है। ये यूजुअली डॉक्टर्स हमारे पहले के जो रिपोर्ट्स है उसमें कोई अबनॉर्मलिटी लगे तो कंफर्म करने के लिए ये टेस्ट की जाती है। इतने रूटीनली ये टेस्ट हम नहीं करते। इसका रिपोर्ट आपका डॉक्टर आपके बच्चे की बॉडी सरफेस एरिया कैलकुलेट करके फिर रिपोर्ट देगा। तो अब यूरिन में प्रोटीन हुआ तो क्या करना चाहिए? आपके नज़दीकी पीडियाट्रिक नेफ्रोलॉजिस्ट या पीडियाट्रिशियन के पास जाइए, वो आपके बच्चे की हिस्ट्री लेगा और एक एग्जामिनेशन करेगा। ब्लड टेस्ट किए जाएंगे जैसे कि CBC, urea, albumin, creatinine, cholesterol. कोई स्पेशल टेस्ट भी किए जा सकते हैं जैसे कि सी थ्री, सी फोर और ए एन ए। अगर डायबिटीज़ हो तो शुगर टेस्टिंग, H B A one C भी किया जा सकता है। यूरिन टेस्ट तो हमने पहले ही डिस्कस किए हैं। अगर यूरिन इन्फेक्शन, सी के डी या पॉलीसिस्टिक किडनी डिजीज़ लग रहा हो तो शायद एक सोनोग्राफी भी की जा सकती है। अगर प्रोटीन का कारण पता नहीं चल रहा हो या फिर लंबे समय से प्रोटीन लीकेज चल रहा है या फिर यूरिन में प्रोटीन के साथ खून भी आ रहा है या फिर क्रिएटिनिन बढ़ रहा है तो शायद एक किडनी बायोप्सी भी लग सकती है। और अगर ट्रीटमेंट की बात करें तो यूरिन इन्फेक्शन है तो एंटीबायोटिक्स दिए जाएंगे, अगर नेफ्रोटिक सिंड्रोम है तो स्टेरॉइड्स दिए जाएंगे, अगर ग्लोमेरुलर नेफ्राइटिस या ऑटो इम्यून कॉज हो तो स्टेरॉइड्स के साथ साथ कोई एक्स्ट्रा इम्यूनोसप्रेसेंट्स भी दिए जाएंगे। अगर बीपी हाई हो या डायबिटीज़ हो तो उनका कंट्रोल करना बेहद ज़रूरी है। Anti hypertensives, anti diabetes medicine के साथ साथ इंसुलिन का भी इस्तेमाल किया जा सकता है।
अगर पॉलीसिस्टिक किडनी डिजीज या फिर क्रॉनिक किडनी डिजीज हो तो उसके लिए सपोर्टिव ट्रीटमेंट है। अगर इस वीडियो से आपकी जानकारी बढ़ी है, ऐसे आपको लगता है, तो मेरे मिशन को सपोर्ट करने के लिए वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। धन्यवाद। दोस्तों, अगर आपको किडनीज के बारे में और जानकारी चाहिए तो नीचे कमेंट्स में पूछ सकते हैं या फिर यहाँ पर हमें कांटेक्ट कर सकते हैं।